हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? हमारी kahaniya हमेशा देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हाँ, बेल आइकॉन पर क्लिक करना भूलिएगा मत। उस दिन सुबह संजीव अपनी बस धो रहा था। सफाई करने में उसका हाथी भी उसकी मदद कर रहा था। हाथी अपनी सूंड में पानी लेकर फवारे की तरह बस पर छिड़क रहा था। ये देख संजीव कहता है, गणेश, अपनी बस चमकनी चाहिए, देखने वालों को बिल्कुल नई लगनी चाहिए। गणेश भी सिर हिलाकर हाँ हाँ कहता है। उतने में एक व्यक्ति वहां आकर, संजीव, मेरे पैसे कब दोगे? वरना ये बस उठाकर ले जाऊंगा, समझे? साहूकार जी, आप आइए आइए। मैंने आपसे कहा था कि पैसे वक्त पर लौटा दूंगा, पर क्या करूं, जो लोग मुझे पैसे देने वाले थे उन्होंने दिए ही नहीं। उनके देते ही मैं आपके पैसे लौटा दूंगा। साहूकार को गुस्सा आता है। तुमने दिए और मैंने ले लिए, बातें अच्छी बना लेते हो। अरे जब तुम्हारे खुद की आमदनी ठीक नहीं है तो इस हाथी का बोझ क्यों पाल रहे हो? तब संजीव कहता है, साहूकार जी, आप थोड़ा संभाल कर बात कीजिए। अगर ये हाथी नहीं होता तो आज मैं जिंदा नहीं होता और आपके पैसे भी नहीं लौटा पाता। आप अपने पैसे से मतलब रखिए, दो दिन में लौटा दूंगा। साहूकार भी गुस्से से, पैसे लेते वक्त तो बड़ी याचना कर रहे थे, अब देने की बारी आई तो अकड़ तो देखो, और वहां से चला जाता है। उसी समय संजीव का दोस्त लक्ष्मण आता है। संजीव, ये क्या, सबसे झगड़े मोल ले रहे हो? अरे दोस्त, बहुत दिन बाद मिले। और संजीव उसे गले लगाता है। हाँ हाँ ठीक है, उसके कितने पैसे चुकाने हैं? संजीव कहता है, बस खरीदने के लिए कर्जा लिया था साहूकार से, थोड़े पैसे चुका दिए हैं, बस पचास हजार रुपए देना बाकी है। उसके लिए हर दो दिन में मेरे घर के चक्कर काटता है। लक्ष्मण कहता है, ये लो पचास हजार रुपए, पहले उसका कर्जा चुका दो। संजीव की आंखें नम हो जाती है। दोस्त, तुम्हारा बहुत शुक्रिया। यूं कहकर संजीव भाग भाग कर साहूकार के पास जाता है। पैसे उसके हाथ में थमाकर, इसके बाद मेरे या मेरे हाथी के बारे में कुछ भी कहने के पहले सोचा करो, इसके साथ तुम्हारा कर्जा मैंने लौटा दिया। संजीव अपने दोस्त लक्ष्मण के पास आता है। लक्ष्मण, बहुत दिन बाद याद आई तुम्हें दोस्त की, इतने व्यस्त थे? हाँ दोस्त, काफी व्यस्त था और इतने कम समय में ज्यादा से ज्यादा आमदनी पाने का कारण भी तुम ही तो हो। अगर उस दिन तुमने मेरी मदद की ना होती तो आज मैं इतनी अच्छी जिंदगी नहीं जी पाता। तुम्हारा यह एहसान मैं जिंदगी भर नहीं चुका पाऊंगा। अच्छा, कुछ देर पहले इस हाथी के बारे में कुछ कह रहे थे तुम, क्या है वो बात? संजीव कहता है, बताता हूँ, पहले घर तो चलो।
ठीक है कहकर लक्ष्मण संजीव के घर में चला जाता है। तब संजीव गणेश से, गणेश, हमारा दोस्त बड़े दिनों के बाद आया है, तुम बाजार जाकर श्यामलाल से कहना मैंने भेजा है और उसके पास जितने भी तरह तरह के फल है वो ले आओ। गणेश भी सिर हिलाकर बाजार चला जाता है। संजीव घर में जाकर लक्ष्मण से बातें करने लगता है। लक्ष्मण कहता है, अब बताओ क्या बात है? संजीव रोते हुए बताने लगता है, दोस्त, उस रात मैं घाटी के रास्ते से गांव की तरफ आ रहा था। अंधेरा था, मैं भी सावधानी से बस चला रहा था, पर उतने में बस के ब्रेक फेल हो गए। मैं डर गया, हे भगवान, बस तो नहीं है, ब्रेक कैसे फेल हो गया? ये शायद किसी की चाल है। उतने में मेरी बस खाई में गिर गई। मैं अपनी जान बचाने की कोशिश कर रहा था, तब इस हाथी ने ही मेरी जान बचाई। मुझे बस छोटी छोटी चोटें आई। इस हादसे के कुछ दिन बाद मैंने बस नहीं चलाई, मेरी हिम्मत ही नहीं हुई। फिर कुछ दिन बाद मैंने बस की मरम्मत कराई और फिर से बस चलाने लगा। एक दिन वो हाथी मुझे दिखाई दिया। मैं उसके पास जाकर, तुमने उस दिन मेरी जान बचाई ना, अगर तुम ना होते तो न जाने मेरा क्या होता, तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया। तब वो हाथी रोते रोते कहता है, जान जान ही होती है, फिर चाहे वो इंसान की हो या हम जैसे जानवरों की। कुछ लोग बड़ी निर्दयता से हमें गाड़ी से ठोकर लगाकर घायल कर देते हैं। ऐसे ही एक हादसे में मैंने अपनी माँ को खोया है। एक दिन एक बस ड्राइवर शराब पीकर बस चला रहा था। वो बड़ी तेजी से आ रहा था। मेरी माँ रास्ते के बगल से चल रही थी। उसने पीछे से तेजी से आकर मेरी माँ को ठोकर मार दी। मेरी माँ वही मर गई। मैं अनाथ हो गया। अपनी माँ की यादों के साथ ही जी रहा हूँ, इसीलिए रोज यहाँ आता हूँ। उस दिन आपके साथ हादसा हुआ देख मैंने आपकी जान बचाई। मैं ये सब सुनकर बहुत दुखी हो गया। मैंने उससे कहा, दुखी मत हो दोस्त, तुम्हारी ये कहानी सुनकर मेरे आंसू रुक नहीं पा रहे हैं। मैंने खाने के लिए उसे केले दे दिए और अपनी बस लेकर मैं चला गया। तभी सामने से एक बस तेजी से आ रही थी। मैं काफी धीरे धीरे जा रहा था, पर उसने अपनी गति पर नियंत्रण खो दिया और सामने से आकर मुझे ठोकर मार दी। मेरी बस दोनों रास्तों के बीच लटक रही थी। उसने बस से कूदकर अपनी जान बचा ली, पर उसकी बस खाई में गिर गई। वो वहां से भाग गया। मैं अकेला बचाओ, कोई मदद करो, बचाओ, ये पुकार रहा था। तब उसी हाथी ने अपनी पूरी ताकत से मेरी बस को खींचकर मुझे बचाया।
उस वक्त उसकी सूंड और पैर को गहरी चोट आई। वो बहुत दर्द में था। भगवान, ये दर्द मुझसे सहा नहीं जाता। मैंने इनकी मदद की, इस बात के लिए मुझे खुशी है, पर इस दर्द का क्या करूं? और वो हाथी रोने लगा। अरे रो मत, तुमने अब की बार भी मेरी जान बचाई है। लगता है हमारा किसी पुराने जन्म का रिश्ता है, इसीलिए तुम हमेशा मेरी मदद करने आ जाते हो। मैं हूं ना, तुम चिंता मत करो। यूं कहकर मैंने उसकी देखभाल की, उसके घाव पे दवाई लगाई और उसे अपने साथ अपने घर ही ले आया। कुछ दिन बाद उसका पैर ठीक हो गया। वो भी मेरे साथ ही रहना चाहता है, इसीलिए मैंने भी हाँ कर दी। वो बहुत खुश है। दोस्त, उसने दो बार मेरी जान बचाई, बदले में मैं उसे खाना खिला रहा हूँ, उसकी देखभाल कर रहा हूँ। इससे ज्यादा मैं क्या कर सकता हूँ, तुम ही बताओ। तब लक्ष्मण कहता है, ये सब सुनकर मुझे बड़ा अचरज हो रहा है संजीव। हाथी ने इंसान की जान बचाई, वो भी एक नहीं दो बार। कहाँ है वो हाथी? मैं भी मेरे दोस्त की जान बचाने के लिए उसे धन्यवाद देना चाहता हूँ। मैंने उसे बाजार भेजा है, आता ही होगा। उतने में श्यामलाल आकर, संजीव जल्दी चलो, तुम्हारा हाथी घायल हो गया है। क्या हुआ? बताता हूँ, जल्दी चलो। संजीव लक्ष्मण श्यामलाल के साथ चले जाते हैं। संजीव, ये उस मवाली का काम है। यह हाथी यहाँ आने से पहले वो मेरे पास आकर मुझे धमका रहा था। रे पैसे निकाल, हफ्ता दे चल। रोज पैसे मांगते हो? रुको, पुलिस में केस करता हूं तुम पर। मुझ पर पुलिस केस करोगे? यूं कहकर उसने अपनी तलवार निकाली। तब तुम्हारा यह हाथी आकर, मेहरबानी करके श्यामलाल को कुछ मत करो, वो बहुत अच्छा आदमी है। तब वो मवाली, ए हाथी, तू बड़ा होशियार दिख रहा है, अच्छा तो उसके बदले में तुम ही ये घाव ले लो। हाथी भी, ठीक है, श्यामलाल के लिए इतना तो कर ही सकता हूँ, यूं कहता है। तब श्यामलाल हाथ जोड़कर उस मवाली से कहता है, नहीं नहीं, इसे कुछ मत करो, संजीव इसे बड़े प्यार से संभालता है, इसे कुछ हो गया तो संजीव बड़ा दुखी हो जाएगा। यह हाथी भी बड़ा अच्छा है, किसी को तंग नहीं करता, इसे कुछ मत करो। ओहो, तो संजीव का है यह हाथी। उसे जितना घमंड है उतना ही इस हाथी को भी है। उसकी जान लेने के लिए मैंने गाड़ी के ब्रेक फेल कर दिए थे, पर वो बच गया। ओह, तो संजीव को तुम ही मारना चाहते थे, तुम्हें नहीं छोड़ूंगा। हाथी उसे पटकने ही वाला था कि उस मवाली ने तलवार से हाथी पर वार कर दिया। हाथी घायल हो गया। मवाली डंडे से हाथी को पीटने लगा। मैंने हाथी को बचाने की कोशिश की, पर उस मवाली ने मुझे भी मारा। श्यामलाल कहता है, ये बातें सुनकर संजीव कहता है, उसको मुझसे दुश्मनी है, इस हाथी ने उसका क्या बिगाड़ा है? इस मासूम हाथी को भी मारना चाहा उसने, अब मैं उसे नहीं छोड़ूँगा। श्यामलाल कहता है, संजीव शांत हो जाओ, पुलिस ने उसे पकड़ लिया है। जब वो हाथी को मार रहा था ना, तब पुलिस यहाँ थी। वो मवाली नहीं जानता था कि बाजार में पुलिस आम आदमी की तरह पेट्रोलिंग करती है। उसने उन पर भी हमला किया। मुझे लगता है वो जेल में चक्की पीसेगा। अच्छा हुआ, ऐसे लोगों को कड़ी से कड़ी सजा मिलनी चाहिए। इस बेचारे हाथी के साथ उसने क्रूर व्यवहार किया है, लक्ष्मण कहता है। वो हाथी भी रोते हुए, दोस्त मैं ठीक हो जाऊंगा ना, मुझे डर लग रहा है, मैं जीना चाहता हूं। भगवान से मेरे लिए प्रार्थना करो, मुझे बचाओ, मुझे बचाओ दोस्त। संजीव भी ये देख बहुत दुखी हो जाता है। तुम्हें कुछ नहीं होगा, डरो मत, यूं कहता है, पर उस गहरे घाव की वजह से हाथी मर जाता है। ये देख संजीव जोर से रोने लगता है। दोस्त मुझे माफ करो, मैं तुम्हें नहीं बचा पाया। और संजीव भी ये देख खुद को संभाल नहीं पाया। दिल की धड़कनें रुक जाने की वजह से संजीव भी वहीं मर गया। ये देख लक्ष्मण और श्यामलाल दुखी होकर रोने लगे। भगवान इन दोनों दोस्तों को एक ही साथ ले गए अपने पास। मेरा दोस्त खो दिया मैंने, काश मुझे भी ले जाते उनके साथ। और लक्ष्मण रोए जा रहा था। श्यामलाल उसे समझाने की कोशिश कर रहा था। संजीव और उसके हाथी गणेश के साथ जो भी हुआ बहुत बुरा हुआ।